नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. सीबीआई ने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के एक OSD को गिरफ्तार किया है। जी हां, मनीष सिसोदिया का ये OSD जीएसटी इंस्पेक्टर के तौर पे भी काम कर रहा था और रिश्वत लेने के जुर्म में सीबीआई ने इसको गिरफ्तार किया है। लेकिन इस जीएसटी इंस्पेक्टर की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली में सियासत शुरू हो गई है, क्योंकि कल मतदान होने हैं, 8 फरवरी को चुनाव है दिल्ली में, और ऐसे में उसका सियासी फायदा उठाने की कोशिशें शुरू हो गई हैं। बीजेपी ने सीधे तौर पर मनीष सिसोदिया पर हमला बोला है और ये कहा है कि भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए शुरू की गई पार्टी भ्रष्टाचार पर ही जाकर खत्म होगी। ये ट्वीट किया है अमित मालवीय ने, जो दिल्ली बीजेपी के मीडिया सेल के हेड हैं। उन्होंने सीधे सीधे मनीष सिसोदिया पर निशाना साधा है और ये ट्वीट किया है। लेकिन मनीष सिसोदिया का भी इस बीच में बयान आया है और उन्होंने साफ तौर से ये कहा है कि मनीष सिसोदिया एक ऐसे मंत्री रहे हैं जिन्होंने अपने शासनकाल में 5 साल में कई लोगों को भ्रष्टाचार के मामले में पकड़ा है और उनकी गिरफ्तारियां करवाई हैं। मनीष सिसोदिया ने साफ तौर से मीडिया को दिए हुए इंटरव्यू में ये कहा कि हमारे यहाँ जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जाती है आम आदमी पार्टी की सरकार में, और ये तो एक कर्मचारी है, आ, मुझे पता नहीं है कि ये आ, मेरा OSD है, मेरे अंडर 12 OSD काम करते हैं, 10 से 12, और उनमें से एक ये हैं। लेकिन अगर सीबीआई ने इनको गिरफ्तार किया है तो बहुत सही किया है। कर्मचारी क्या, हम तो मंत्रियों को भी नहीं बख्श बख्शते आम आदमी पार्टी की सरकार में। यानी कि जीरो टॉलरेंस की नीति पर चलती है आम आदमी पार्टी की सरकार। और सिसोदिया ने इस पूरे मामले में किसी भी तरह की सियासत ना करने की सलाह देते हुए ये कहा कि जो करप्शन करते हैं, जो रिश्वत लेते हैं, जो भ्रष्टाचारी हैं, उनके मामले में सीधे गिरफ्तारी होनी चाहिए। और इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी सरकार जो है, आम आदमी पार्टी की सरकार जो है, वो भ्रष्टाचार को लेकर के जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाती है। लेकिन क्योंकि 8 फरवरी को मतदान होने हैं, ऐसे में ये गिरफ्तारी काफ़ी अहम हो गई है। चुनावी माहौल में सियासत गरमा रही है इस पर। आपको बता दें, गोपाल कृष्ण माधव नाम के इस अधिकारी को गिरफ्तार किया गया है जो जीएसटी को लेकर के रिश्वत ले रहा था। 2 लाख रुपए की रिश्वत उसने ली थी और उस मामले में उसकी गिरफ्तारी की गई है। पुलिस ने धीरज नाम के एक आदमी को भी गिरफ्तार किया है, जो कि इस पूरे मामले में बिचौलिए की भूमिका निभा रहा था। और जब गोपाल कृष्ण माधव के प्रोफाइल को देखा गया है तो उसमें उसने लिखा है कि वो OSD के तौर पर डेप्यूटी सीएम के लिए तैनात था। यानी कि गोपाल कृष्ण माधव जो कि ये जीएसटी इंस्पेक्टर भी है, लेकिन उसकी तैनाती OSD के तौर पर मनीष सिसोदिया जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं उनके कार्यालय में भी थी और 2015 से ही ये OSD के तौर पर मुख्य उप मुख्यमंत्री के कार्यालय में तैनात था। लेकिन सीबीआई ने अब इसको गिरफ्तार कर लिया है और इसकी गिरफ्तारी के बाद दिल्ली में सियासत गर्म हो गई है।
अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।